अर्जुन कपूर और मलायका अरोडा की शादी नमस्कार मैं हूँ अजयादव और आप देख रहे हैं नेक्स्ट चनाइन न्यूस आज के इस खास पेशकश में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इन दोनों की शादी की चर्चाएं जोरो पर हो रही हैं खैर चर्चाएं तो होती रहेंगी लेकिन अब एक और खबर निकल कर सामने आ रही है अर्जुन और मलायका की शादी की बीच अगर होती है दोनों की शादी तो दोनों की शादी में शामिल हो सकते हैं मलायका के एक्स पती अरबास खान भी अब क्या खबर है आई आपको तुम्हाई एक इंट्रिव्यू के दरान हाली में अर्बाज खान ने अपने टूटे रिष्टे और मलाइका के अफेर की खबरों पर बात चीत की थी अर्बाज खान ने कहा लोग अपनी जिन्दकी और करियर को परफेक्ट करने के लिए कई सारे कंप्रमाइस करते हैं शादी में भी ऐसा ही होता है इतना ही नहीं अर्बाज ने ये भी कहा कि एक अच्छे कपल बनने के लिए दोई लोग कई adjustments और साथी कंप्रमाइस करते हैं चाहे वो खुश हो या फिर ना हो मुझे ये समझ नहीं आता कि क्यूं हमें और अच्छा पानी की चाहत नहीं रखनी चाहिए हर किसी को एक अच्छी पतनी की चाहत होती है और मैं खुश हूँ मैंने किस साल तक अपने रिष्टे को बचा कर रखा लेकिन ठीक है हर कोई इतने वक्त तक अपने रिष्टे को बिल्कुल भी समाल नहीं सकता बता दें कि इन दिनों अरबास खान अपनी विदेशी गल्फरिंट जॉर्जिया इंटरानी की शादी करने की खबरों पर जोरो पर हैं तो होई अरजुन और मलाइका कपूर की शादी की भी खबरे आने लगी है तो इसके लाबा अरजुन कपूर और मलाइका जहां कई बार स्पोर्ट किये जाते हैं तो वही मलाइका अरड़ा को कई बार खान परिवार के साथ भी स्पोर्ट किया गया है मलाइका कई बार खान परिवार की पार्टीज और साथी फंक्शन्स अटेंड करती हैं जहां उनके बेटे अरहान भी दिखाई देते हैं खेर इसके लावा अरबास खान के स्टेटमेंट से तो यही लग रहा है कि उनको अरज्ण और मलाइका के रिलेशन से कोई भी प्रिशानी नहीं है वल अब देखने वाली बात यह होगी कि अरज्ण मलाइका की शादी की खबरे जो आती है वो खबरे अगर सच होती हैं और दोनों की अगर शादी होती है तो क्या अर्भाज खान जो कि मलाईका रोडा के एक्सबती हैं वो इस शादी का हिस्सा होंगे या फिर नहीं काफी लंबे टाइम के बाद एक दूसरे को डेट करते करते फाइनली ओफिशिल हो चुका है कि अरजुन कपूर और मलायका रोड़ा एक दूसरे को डेट कर रहे हैं इसके लावा आपको हमने आज के इस प्रोग्राम में यह बताया खास पेशकश में यह बताया कि कैसे अरज की हिताम हम अपडेट के लिए जुड़े हमारे चनल नेक्स नाइन नियूस के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें